नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपकी अपनी अकैडमी में एंड गाइज आज हम आपके लिए लेकर आए हैं साइकॉलजी स्पेशल ओके साइकॉलजी स्पेशल में हम आपके साथ आज डिसकस करेंगे तकरीवन 50 to 100 क्वेशन आप साइकॉलजी ओके इसको टैस्ट पेपर 3 में ने दिया है जितना भी मेटीर मेरे पास अबलेबले टैड का वो मैं आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइट करवाता रहूंगा ओके कल हमने प्रेपर भी एक डिसकस किया था थोड़े से क्वेशन उसके बच गए थे अगर हमारे पास टाइम बचता है तो हम उन क्वेशन को भी इसमें इंक्लूड करेंगे क्योंकि आपको पता है साइकॉलजी में काफी क्वेशन पूछे जाते हैं और हमेशा ही साइकॉलजी में ऐसे क्वेशन आते हैं जो हमने कभी देखे ही नहीं होते हैं तो चरिए मैं आपको स्क्रीन के ओपर लेके चलता हूँ एंड आई होब कि अब आपको वीजिवल होगा बॉइस सही है ओके हर एक चीज़ सही वे में वरक कर रही है तो साइकॉलजी के तक्रीवन हमारे पास यहां पर हंडर्ड प्लस आइधिंग फाइव हंडर्ड क्वेशन से हैं टोटल तो आज इतने हम से होंगे उतने हम आपक इन दा ब्रेन यहीं वो कौन से साइट है जिसमें माइंड और बॉड़ी जो वो इंट्रेक्ट करता है आपस में तो हमारे पास यहां पर ऑप्शन है ओके तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आपके पास यहां पर राइट आंसर है ओके पाइनल ग्लैंट रेवसर रेलेटिड होते हैं या सम्टाइम कुछ मिस्टेक हो जाती है तो आप हमें कमेंट करके बता दीजेगा नेक्स्ट वीडियो में हम उसको आपके लिए सही कर देंगे ओके नेक्स्ट हमारे पास who discover the chemical basis of neurotransmission तो इसका right answer क्या होगा आपके पास option number D ओको okay auto loevy okay option number D जो आपके पास यहां पे right answer है next हमारे पास human CNS is composed of human CNS जो आपके पास वो composed होता है brain and spinal cord के बीट में next हमारे पास the link between the nervous system and the endocrine system is due to the presence of जो आपके हमारी body में link होता है nervous system में and endocrine system में वो किसकी बज़ा से हमारे पास होता है तो हमारे पास option number D जो है इसका आपके पास right answer है okay देखी यह कुछ बायो से related question है अगर कुछ question है ऐसे exam में आ जाते हैं okay in neurons the axons are insulated by the matter name as तो उसका right answer का है हमारे पास option number B okay next हमारे पास the term of soma is related to जो soma term है आपके पास वो किस चीज़ से related है वो हमारे पास related है cell body से okay किस चीज़ से related है cell body से next हमारे पास melatonin is produced by which gland तो melatonin है आपके पास वो कौन से gland से जो है वो produce होता है तो इसका right answer है हमारे पास option number C okay penal gland next हमारे पास the goal of social cognitive theory is basically तो आपके पास social cognitive theory का क्या goal है हमारे पास उसका goal है आपके पास self regulation option number B जो आपके पास इसका right answer है next हमारे पास social learning theory बास develop by तो social learning theory जो है वो किसके द्वारा दी गई थी तो alvert bandura okay alvert bandura के थूज़ वो आपके पास यहां पे दी गई थी next हमारे पास bandura social cognitive theory is based on which perspective तो social theory जो थी cognitive की bandura की वो कौन से perspective के ओपर work करती थी वो based थी आपके पास agentic यह आपका यहां पे right answer है next हमारे पास the ecological theory explain about तो जो ecological theory है आपके पास वो explain करती है environmental influence on a development के explain करती है environmental influence on a development next हमारे पास which theories say that there are sensitive period of development in human life तो कौन से theory कहती है यह मारे पास कहती है ethological theory c जो है इसका right answer है next हमारे पास which of the following approach to personality is least deterministic तो कौन सी approach है आपके पास जो कहती है पे right answer है in the fluid theory of personality जो आपके पास fluid की theory है personality की id ego super ego मैंने कफी अच्छी से आपको समझाया है id क्या होता है super ego क्या होता है ओके तो यह आपको कहती है कि the ego obeys the reality principle okay c is का right answer होगा आपके पास next हमारे पास frustration aggression hypothesis देखिए जो आपके पास frustration है and aggression hypothesis है वो किस चीज को represent करती है वो आपके पास represent होती है assume that frustration produce aggression ओके यह question काफी time exam में आपके पास आया है next है हमारे पास the james lang or body reaction theory of emotion said आपके पास james lang or body reaction theory है emotions related वो आपको क्या represent करती है तो वो आपको यहाँ पे represent करती है you react with your body first then your feeling okay तो यह आपको कहती है you react with your body first then your feeling okay these right answer है आपके पास next की तरफ चलते है analysis of avoidance learning suggest that many phobia are acquired through dash dash condition तो आपके पास जो analysis of avoidance learning की वो आपको suggest करती है कि जो phobias आपके पास डर आपके अंदर होता है वो किस की बज़े से हमारे पास आता है वो basically हमारे पास आता है for a through classical condition okay next हमारे पास ability to learn by observing a model और receiving instruction without reinforcement is called यानि आपके पास कोई भी ability है सीखने की observing of model और receiving instruction बिना किसी reinforcement के वो हमारे पास क्या कहलाती है हमारे पास कहलाती है social learning okay क्या कहलाती है हमारे पास social learning next question की तरह बढ़ते हैं conditioned response may be eliminated by withdrawing reinforcement okay जो भी आपके पास conditioning response है उसको eliminate किया जा सकता है withdrawing reinforcement this is known as उसे हम क्या कहते है उसे कहते है excitation okay let's take extinction okay extinction next day मेरे पास any stimulus that follow a behavior and increase the likelihood that the behavior will be repeated is called यानी आपके पास stimulus यानी अदीपन any stimulus that follow a behavior and increase the likelihood that the behavior will be repeat is called उसे हम कहते है reinforcement okay next हमारे पास illness that see to result for an interaction of physical and psychological factor are called तो वो हमारे पास क्या होती है हमारे पास होती है psychosomatic okay psychosomatic next हमारे पास which of the following clinical procedure are based in part of classical conditioning यानी आपके पास कौन सा पार्ट है या वीच आप the following clinical process the clinical procedure are based in part of part on classical conditioning वह आपके पास systematic de-synthetization okay and guys complicated question है हमारे पास set available है तो इसलिए हम आपको provide इसको करवा रहें okay and आपको किसी भी books में नहीं मिलेंगे यह directly internet से उठाए जाते हैं और exam में आपको आ जाते हैं okay किसी भी book में आपको questions नहीं मिलेंगे बैन प्यूपल आर डैस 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 दे हैब लॉस्ट तच बिद रियाल्टी एन प्यूपल आर psychotic देन दे हैब लॉस्ट तच बिद रियाल्टी ओके सी इसका राइट आंसर आपके पास next है मारे पास intelligence can be defined as जो आपके पास intelligence है उसको हम किस तरह से define कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं intelligence यानि the ability to think objectively and learn for experience ओके डी जो है इसका आपके पास right answer है तो common question है मारे पास next है मारे पास according to PRJ the process of building mental representation of the world through direct interaction with it is तो यह किसके साथ है आपके आपके पास इसे आप वो कहता है adaptation ओके यह काफी common term है यूपल who consistently come up with explain of event are more prone to depress यह नि यहां पर option number कौन सा रहा फिल होगा आपके पास यहां पर option number C ओके देखिए इन questions को note कर लीजिएगा क्योंकि directly question आएंगे तो ना कुछ समझने वाली term है ना कुछ other terms directly मैं कहूं तो रटा मारने वाली term है आपको याद हो जाएंगे question से okay the leading cause of mental retardation is believe to be so leading cause of mental retardation किसके ओपर believe करती है वो आपके पास environmental factors के ओपर depend करती है okay भी आपके पास इसका right answer है next एमारे मास an affective disorder in which a person swing for one mood extremely to other तो वो कौन सा होते है वो आपके पास bipolar यह निए disorder है आपके पास जिससे person एक से दूसरी condition में जो है directly चला जाता है ओके next है मारे पास अलवर्ट इलाइस एंड रॉन बैक आर नेम associated with the that's the therapy approach आपके पास कौन सी therapy से related थे cognitive therapy okay cognitive therapy approach से आपके पास से related थे a process by which a trained professional use psychological method to help people with psychological problem is known as तो से हम क्या कहते हैं psychotherapy okay psychotherapy next है मारे पास basic character of characteristic of task that result in social loading is या laughing is that they are addictive negative subjective या multiplicative तो या आपके पास addictive okay basic character of task that result in social laughing is that they are addictive next है मारे पास job satisfaction is enhanced by task that are तो आपके पास challenge but not over willem okay next है मारे पास प्याजे state for infancy is तो प्याजे की जो state है infancy में वो है आपके पास sensory motor thoughts next question है मारे पास when a researcher tests several groups of people at the same time each group at a different age he is conducting desk desk study वो कोई चीज़ को study कर रहा है especially आपके पास cross sections को study कर रहें okay cross section को next हमारे पास an individual become a member of social group through the process of कोई भी individual है वो कौन सी process के through social group का member बन सकता है वाई socialization okay with the help of socialization next हमारे पास the first two week of life are referred to as the new net period okay first two week of the life next हमारे पास it would be more accurate to say that maturation the maturation को हम क्या कहेंगे हम उसे कहेंगे is greatly accelerated by good health care and delay by illness next हमारे पास 38 which of the following is a part of the psychosocial domain the psychosocial domain का पार्ट है आपके पास style of behaving okay next हमारे पास the state of prenatal development during which of the development organism is most valuable okay थोड़ा स्पेलिंग में गलत है यहां पे बैले बल तो आपके पास embryonic stage देखी काफी complicated question है सच मैं बता हूं तो इतना ज्यादा इनके concept के बारे में मुझे भी knowledge नहीं है हमारे पास question sets available थे तो हमने सोचा कि आपके साथ इनको share कर दे क्योंकि HP board में कभी भी कोई भी question आ जाता है okay next हमारे पास the child increased skill at using the muscle is due chipping to learning okay next हमारे पास in psychology case study are used to psychology में study क्यों use कि जाती ताके different different conclusion हम निकाल सके यानि drawing journal conclusion about behavior of the client 42 है मारे पास perceptional consistency are perceptional consistency आपके पास किस चीज़ को represent करती है and aid is perceiving a stable and a consistent world next हमारे पास psychology में best we describe as the scientific study of dash dash and a dash आपके पास behavior and a mental process को represent करती है next हमारे पास fluid behavior that adult problem usually वो कहता है आपके पास adult problem basically आपके पास can be pressed back to critical stage during childhood okay next हमारे पास gestual theorist emphasis तो आपके पास emphasis करते हैं और tendency to see pattern okay next हमारे पास whereas the dash dash ask that happen when an organism does something the dash dash ask how and why so functionalist and stuck list okay structure list next हमारे पास the dash dash lobe is to here as the occupatel lobe is to bezel okay vision वो आपके पास temporal next हमारे पास reflection reflexes are usually controlled by दा आपके पास ये कर मोटी है spinal cord के थ्रू next हमारे पास a part of the brain that terseed signal any alert to the high center of the brain is the response to income message is तो आपके पास reticular formation next हमारे पास perception of the bright या perception of the brightness of a color is affectly mainly why तो आपके पास mainly affected होती है the saturation of light waves से ओके और डिरेक्ली हैं से questions skip हो गया psychophysics is the study of psychophysics आपके पास study होती है the psychological perception of the physical stamina तो गाइस काफी complicated question है and इनको check कर लेते हैं total कितने questions हमारे पास यहाँ पे अबिलेबल है okay तो पूरे hundred questions हमारे पास अबिलेबल है तो इनकी PDF file में आपको provide करवा दूँगा बहां से आप इनको खुद note down कर लीजिएगा okay and एक नजर मारी एगन के उपर काफी important है directly आपके number बना सकते हैं और काफी टाइम ऐसे question exam में आ चुके हैं okay तो थोड़ा जो complicated question है different तो इसलिए इसको हमने model test paper में include किया है so बाकि जो भी question यहाँ पर बसते हैं वो next part में हम आपके लिए यहाँ पर study कर लेंगे okay यहनी next part में हम इसको study करेंगे तो तब तक के लिए मिलते है next video में and इसकी PDF file हम आपको जल्दी ही provide करवा देंगे जो इसकी PDF file है वो हम आपको जैसे कल कल हम इसको include करेंगे and then यह खतम होगा तो इसकी PDF file हम आपको उस next video के description के link में डाल देंगे okay तो बहां से आप इसको download कर लिजिएगा okay आज इसकी PDF file आपको नहीं मिलेगी